दोस्तों आज की वीडियो में हम compare करने वाले हैं MediaTek Dimensity 820 प्रोसेसर को Qualcomm Snapdragon 845 प्रोसेसर के साथ में 845 जो प्रोसेसर था 2017-2018 का flagship प्रोसेसर था और 820 जो प्रोसेसर भाई काफी ज़्यादा potential दीख रहा है उसमें performance का काफी तगड़े specification मिलते हैं फोन के अगर बात करें तो Dimensity 820 आपको देखने को मिलेगा Redmi 10X के अंदर और भाई 845 प्रोसेसर की बात करें तो OnePlus 6 Series के अंदर देखने को मिला Poco F1 के अंदर देखने को मिला और भाई दोनों प्रोसेसर से performance काफी तगड़ी निकल के आती है इस वीडियो के अंदर करते हैं बाई दोनों प्रोसेसर को compare देखते हैं दोनों में से कौन साब प्रोसेसर है better फड़ावट से वीडियो को स्टाट कर लेते हैं लेकिन वीडियो को स्टाट करने के पहले like target set करते हैं और इस वीडियो का like target रखते हैं आपन 1500 likes का I hope आप complete कर दोगे, फड़ावर से वीडियो को start कर लेते हैं मेरा नाम है यश और प्रोटेक्ट विलेज चैनल में आपका स्वागत है Start करते हैं launch date से Dimensity 820 launch हुआ है 18 माई 2020 को Snapdragon 845 launch हुआ था December 2017 में यानि Dimensity 820 बहुत जादा latest processor है CPU और CPU clock speed की अगर अपन बात करें architecture देखने के लिए मिलता है, दोनों ही processor में 4 plus 4 की big little approach आपको मिलती है Dimensity 820 के साथ में 4 core मिलते हैं आपको ARM Cortex A76 वाले performance वाले टास्क के लिए जहांपर clock speed आपको मिलती है 2.6 GHz की 4 core यहांपर मिलते हैं आपको efficiency वाले टास्क के लिए जिसके लिए मिलता है आपको cryo 385 gold CPU जो की ARM Cortex A75 पर based है और clock speed यहांपर मिलती है 2.8 GHz की 4 core यहांपर आपको मिलते है cryo 385 silver वाले जो की based है ARM Cortex A55 CPU पर clock speed यहांपर मिलती है 1.7 GHz की तो यहांपर peak clock speed को अगर देंगे तो 845 के अंदर आपको better clock speed देखने के लिए मिल रही है लेकिन Dimensity A20 के अंदर आपको latest वाले ARM Cortex A76 course देखने के लिए मिलते है इसलिए performance की अगर अपन बात करेंगे core CPU performance की तो Dimensity A20 के अंदर आपको better performance मिलेगी और CPU के मामले में Dimensity A20 एक better processor होने वाला है CPU fabrication process की अगर बात करें Dimensity A20 बना है 7 nanometer की fabrication process पर Snapdragon 845 बना है 10 nanometer की fabrication process पर यानि की भाई fabrication process के मामले में भी Dimensity A20 better processor है क्योंकि आपको पता है भाई fabrication process जितनी कम होती है processor उतना better होता है CPU architecture और cores की अगर बात करें यहाँ पर दोनों ही processor 64-bit के octa-core processor है यानि दोनों processor में आपको task distribution के लिए और multi-tasking के लिए 8-8 core मिलते है Graphic processing unit यानि GPU की अगर अपन बात करें Dimensity A20 के साथ में आपको ARM Mali G57 MC5 GPU देखने को मिलता है 5 core का GPU भाई 7 nanometer पर बना हुआ और clock speed आपको मिलती है लगबग 900 MHz के असपास तो भाई GPU performance यहां पर Dimensity A20 में आपको काफी अच्छी मिलेगी Snapdragon 845 के साथ में मिलता है आपको Qualcomm Adreno 630 GPU अब इन दोनों GPU को अगर compare करें तो भाई Adreno 630 से आपको थोड़ी सी better performance निकल गयाएगी और इस चीज को मैं हलका फुल के आपको clear कर देता हूँ उनकी GPU के score से यहां पर Adreno 630 को 111 के लगबग point मिलते हैं अला कि G57 वाले GPU के अभी तक declare नहीं हुए है score लेकिन भाई इसको मेरे हिसाब से 104 से 105 point के आसपास मिलने तो तक्रीबन 6-7 point का difference रहेगा यहां पर दोनों GPU में और GPU के मामले में Snapdragon 845 एक better processor होने वाला है RAM सपोर्ट की अगर बात करें दोनों processor के साथ में आपको dual channel LPDDR 4X RAM का सपोर्ट मिलता है दोनों processor के साथ में RAM frequency मिलती है 2133 MHz की और maximum RAM size की बात करें तो Dimensity 820 में मिलती है 16 GB की RAM 845 के साथ में मिलती है 10 GB की RAM तो वाई RAM सपोर्ट के मामले में दोनों processor एक जैसे हैं Storage सपोर्ट की अगर बात करें Dimensity 820 के साथ में आपको EMMC 5.1, UFS 2.1 और UFS 3.0 तीनो टाइप की Storage का सपोर्ट मिल जाता है Snapdragon 845 के साथ में आपको केवल EMMC 5.1 और UFS 2.1 का सपोर्ट मिलता है UFS 3 वाली Storage का सपोर्ट या पर आपको नहीं मिलता है तो इस्टोडे सपोर्ट के मामले में भी Dimensity 820 एक बेटर प्रोसेसर है Camera सपोर्ट के अगर बात करें Dimensity 820 के साथ में 80MP का सिंगल कैमरा और 32 प्लस 16MP का डूल कैमरा देखने को मिल सकता है Snapdragon 845 के बात करें तो 16 प्लस 16MP का डूल कैमरा 32MP तक का सिंगल कैमरा मिल जाता है और दोनों के साथ में MFNR और ZSL का सपोर्ट मिल जाता है और Maximum Camera Size की अगर बात करें तो 192MP तक का कैमरा या पर देखने को मिल जाता है तो कैमरा सपोर्ट के मामले में Snapdragon 845 बेटर प्रोसेसर है Video Capture Resolution की अगर बात करें तो दोनों प्रोसेसर के साथ में आप अप टू 4K वीडियो रिकॉर्ट कर सकते हैं 2160 pixels वाले 4K Ultra HD वीडियो 60fps पर 1080 pixels वाले वीडियो 120fps और 720 pixels वाले HD वीडियो 240fps पर आप रिकॉर्ट कर सकते हैं तो Video Capture Resolution के मामले में दोनों प्रोसेसर मेरे हिसाब से एक जैसे हैं Display Support के अगर बात करें Dimensity 820 के साथ में आपको Full HD Plus डिस्प्ले का सपोर्ट मिलता है 25 20 by 1080 pixels का resolution मिल जाता है और refresh rate आपको मिल जाता है 120 Hz सक्का Snapdragon 845 के साथ में आपको 4K Ultra HD वीडियो का आपको option मिलता है डिस्प्ले का आपको option मिलता है और 2160 by 3840 pixels का यहाँ पर resolution मिलता है तो Display Support के मामले में Snapdragon 845 बेटर प्रोसेसर है बात करें Network Modem की Dimensity 820 के साथ में Integrated 5G Tool Mode Modem देखने के लिए मिलता है जहाँ पर download की speed आपको 4.7 Gbps मिलती है upload speed यहाँ पर 2.5 Gbps मिलती है Snapdragon 845 के अगर बात करें तो यहाँ पर आपको X20 Modem देखने को मिलता है जहाँ पर downlink के लिए CAT 18 Modem मिलता है और download speed मिलती है 1.2 Gbps की uplink के लिए यहाँ पर CAT 13 Modem मिलता है और upload speed मिलती है 150 Mbps की तो भाई LTE Modem या Network Modem के मामले में भी Dimensity 820 एक बेटर प्रोसेसर है Antutu Scores के अगर बात करें Dimensity 820 को मिले हैं लगबग 4.15.000 पॉइंट वहें पर Snapdragon 845 को मिले हैं 3.35.334 पॉइंट तो यहाँ पर अच्छा कासा डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है और Antutu के हिसाब से भी Dimensity 820 बेटर होने वाला है लास्ट में बात करते हैं गीक में स्कोर की Dimensity 820 का गीक में स्कोर तो हाले हाले की डिकलियर नहीं हुआ है Snapdragon 845 को सिंगल कोर में मिले हैं 2403 पॉइंट Multigore में मिले हैं 9,047 पॉइंट Dimensity 820 के जैसे इस कोर्स डिकलियर होंगे वैसे ही मैं अपने Instagram अकाउंट पर अपडेट कर दूँगा तो भाई अगर आपने मुझे Instagram पर अभी तक फॉलो नहीं किया है पर A75 कोर मिलते हैं यहाँ पर आपको A76 कोर मिलते हैं तो CPU आपको बैटर मिलेगा Dimensity 820 में Gaming की बात करें GPU की बात करें तो वो आपको अभी भी 845 के अंदर बैटर मिल रहा है Adreno 630 कहीं न कहीं एक बैटर GPU है तो GPU के मामले में यहाँ पर 845 बैटर प्रोसेसर है यहाँ पर बात करें फैब्रिकेशन प्रोसेस की तो फैब्रिकेशन प्रोसेस आपको बैटर मिलेगी 820 के अंदर 7 निनोमिटर पर बना है और बाई Network Modem की बात कर ले तो यहाँ पर आपको 5G का सपोर्ट मिलता है 820 के अंदर 845 के साथ में आपको 5G का सपोर्ट नहीं मिलता है तो overall अगर चीज देखी जाए भाई यहाँ पर अगर CPU और GPU की बात कर तो यहाँ पर टाई है भाई कि यहाँ पर CPU आपको बैटर मिलेगा 820 के अंदर तो GPU मिलेगा 845 के अंदर लेकिन बाकी सारी चीजों को जब मिला लिया जाए storage type को मिला ले अपन यहाँ पर अपन fabrication process को मिला ले 5G support को मिला ले तो भाई मेरे हिसाब से इस battle के जो ultimate winner निकल के आता है वो निकल के आता है Dimensity 820 processor आप में को comment करके जरूर से बताना भाई आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई